नमस्कार, मैं balkrishan muley एक बार फिर हाजिर हूँ शहर के गलियारों में चल रही ताज़ा तरीन चर्चाओं के साथ। आइए सबसे पहले बात करते हैं नकारात्मक प्रचार की। लगता है जिस तरह कांग्रेस ने गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी का लगातार नकारात्मक प्रचार कर उन्हें सीधे पीएम इन वेटिंग बना डाला, बस उसी तरह अब सत्ताधारी दल यानी बीजेपी प्रदेश कांग्रेस चुनाव अभियान समिति के सर्वे सर्वा यानी ज्योतिरादित्य सिंधिया को लेकर उल्टे पुल्टे बयान देकर उन्हें सीएम इन वेटिंग बना रही है। पहले प्रदेश के रामभक्त मंत्री ने सिंधिया को ललकारा और अब बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष ने यह कह डाला कि कौन है सिंधिया। अब बताइए, इन दोनों के बयानों के बाद पहचान किसकी बनेगी, सिंधिया या फिर बीजेपी की?
नेताओं की जुबान से निकले बयानों के मायने अब आम लोग भी ज्यादा नहीं, लेकिन कुछ कुछ तो समझने ही लगे हैं। पहले संघ के एकत्रीकरण के दौरान संघ सुप्रीमो का एक कहा बेहद चर्चा का विषय बना था। आम लोगों ने उस कहे को बेहद संजीदगी से समझा था और उसके मायने भी निकाल लिए थे। मोहन भागवत ने कहा था, घोड़ा घुमाना, पलटाना और पान को घुमाना बेहद जरूरी होता है, वरना सब कुछ खराब हो जाता है। उस बात से ढेर सारों ने सीख ली और वो सीख आज तक कई लोग अपने अपने जहन में जिंदा कर रखे हुए हैं। अब बात नेताओं के बयानों के मायनों की हो रही है। हाल ही में बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रभात झा ने अपनी उखड़ी जुबान से कह डाला, कौन सिंधिया? जब माधव राव ही कुछ नहीं कर पाए तो ज्योतिरादित्य सिंधिया क्या कर पाएंगे? झा का इतना कहना था और पूरे प्रदेश के गलियारों में झा के कहे पर चर्चा हो गई। राजनीतिक चर्चाकार मान गए कि बीजेपी अब वही करने निकल पड़ी है जो काम कांग्रेस ने गुजरात के मुख्यमंत्री मोदी को लेकर किया है। यूपीए गठबंधन ने पिछले कुछ माह में ही मोदी को लेकर ऐसी नकारात्मक टिप्पणियां कर दी कि वो आज अघोषित पीएम इन वेटिंग बन गए हैं। अब बीजेपी भी उसी राह पर है। प्रभात झा का ये कहना कि कौन सिंधिया, सिंधिया को सीएम इन वेटिंग बना देगा। झा ने आम लोगों को अपने बयान के माध्यम से ये भी याद दिला दिया कि माधव राव कौन थे और उन्होंने उनके राजनीतिक जीवन में प्रदेश के लिए क्या-क्या किया। अभी पिछले दिनों ही प्रदेश के रामभक्त मंत्री यानी kailash vijayvargeey सिंधिया के गढ़ में ताल ठोकते सुने गए थे। अब ऐसे में कांग्रेस को तो छोड़िए, लेकिन बीजेपी वाले जरूर सिंधिया को ऐसे बोल बोल कर आगे बढ़ा देंगे, फिर न कहना हमने नहीं चेताया। उदाहरण आपके पास है मोदी और कांग्रेस का। नहीं मानो तो किसी से सलाह मशविरा कर लो।
कांग्रेस के कुक्षी कूच में अब एक दिन का समय शेष है। एक दिन बाद कांग्रेस के सारे दिग्गज एक साथ कुक्षी कूच उसी अंदाज में करेंगे जिस अंदाज में योद्धा रण के मैदान की ओर कूच करते हैं। मामला राजा और उनके गुरु पुत्र से जुड़ा है और इसी मुद्दे पर शिव के खिलाफ गरजेंगे कांग्रेसी दिग्गज और जमावड़ा होगा पूरे एक लाख लोगों का। अब ऐसे में कांग्रेसी गलियारों में कुक्षी कूच की तैयारियों की चर्चाएं जोर मार रही है। कहा जा रहा है कि पहले राजा अपनी जमानत करवाएंगे और फिर मौजूदा सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल देंगे।
कांग्रेस का कुक्षी कूच कार्यक्रम 12 सितंबर को दोपहर 12 बजे होना है। अब तक कांग्रेसी Galiyaron se आ रही खबरें बता रही हैं कि कुक्षी की रणभूमि पर कूच करने वालों में कमलनाथ और मोहन प्रकाश को छोड़कर सारे ही नेता पहुंचेंगे। शिवराज सरकार के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद करते देखे और सुने जाएंगे। पार्टी ने कुक्षी कूच का फरमान सुनाते हुए एक लाख कार्यकर्ताओं को जुटाने का आंकड़ा भी जारी किया है। बड़े नेताओं ने कुक्षी कूच की तैयारी कर ली है। अब तक कांग्रेस के कुक्षी कूच करने वाले नेताओं में स्वयं दिग्विजय सिंह, उनके अपने गुरु यानी अर्जुन पुत्र अर्थात अजय सिंह, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कांतिलाल भूरिया, महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष शोभा ओझा, प्रदेश अध्यक्ष अर्चना जायसवाल, चुनाव अभियान समिति के सर्वे सर्वा ज्योतिरादित्य सिंधिया सहित दर्जनों प्रादेशिक लीडरों के नाम हैं। केंद्र से समय रहते एक दो नाम बढ़ सकते हैं। 12 सितंबर को दिग्विजय सिंह चक्काजाम वाले मामले में धर्मपुरी में अपनी जमानत करवाएंगे और फिर उसी कथित हमले पर जवाब देने कुक्षी पहुंचेंगे, जहां उन्हें काले झंडे दिखाकर पथराव कर उनके काफिले को घेर दिया गया था। इस हमले का आरोप इस बार खुलकर फिर सीधे बीजेपी और संघ कार्यकर्ताओं के माथे चढ़ेगा। इस प्रदर्शन के बहाने कांग्रेस यहां पूरी तरह से शक्ति को एकजुट करती दिखाई देगी, जिसका असर समूचे अंचल पर दिखाई देगा। ऐसा नहीं है कि सत्ताधारी इस कुक्षी कूच पर नजरें नहीं टिकाए हुए हैं, उनका भी पूरा ध्यान इसी बेल्ट पर केंद्रित है और छोटी-छोटी जानकारी भी सीधे शिव के कानों तक पहुंच रही है। फिर शुरू होगा वही पुराना खेल, तुम डाल डाल तो हम पात पात। तो क्या सोच रहे हो कांग्रेसियों, हमले के खिलाफ चलो, करे कुक्षी कूच।
दुराचारी आसाराम का साम्राज्य अब कुछ ही दिनों का शेष है। दुष्कर्म के आरोप में जेल की हवा खा रहे इस कथित संत को कहीं से कोई राहत मिलती दिखाई नहीं दे रही है। सबसे खास बात तो यह है कि आसाराम के साथ जो कुछ भी हो रहा है उससे आम जनमानस की ओर से भी सकारात्मक प्रतिक्रिया आ रही है। बस यही वजह है कि स्थानीय स्तर पर चल रही कार्रवाई तेज की जा रही है। इसे शहर के गलियारों में बुरे और बुराई का अंत के रूप में देखा जा रहा है।
कहते हैं बकरे हैं, आखिर बकरे की अम्मा कितने दिन खैर मनाएगी, उसे एक ना एक दिन तो छुरी के नीचे आना ही पड़ेगा। कुछ यही हाल हुआ है कथित संत बनाव प्रवचनकार के रूप में अथाह दौलत जमा करने वाले आसाराम के साथ।
आसाराम के काले कारनामों के खिलाफ राजस्थान से शुरू हुई मुहिम गुजरात होते हुए मध्य प्रदेश में प्रवेश कर गई है। गुजरात के जूनागढ़ आश्रम को ढहाने के बाद मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों में सरकारी जमीन पर कब्जा कर बनाए गए करोड़ों के साम्राज्य को ध्वस्त करने की कार्रवाई का पहला चरण स्थानीय कर्णधार निपटा चुके हैं। प्राथमिक रिपोर्ट भी तैयार हो चुकी है। आसाराम ने तीन दशक में ही करोड़ों की जमीन पर कब्जा कर लिया है। जमीनों के कब्जे के मामले में आसाराम समूचे देश में अव्वल कहे जा रहे हैं। आसाराम की हालत अब पहले सी नहीं रही। अब ना तो सत्ताधारी उनसे संबंधों का मुजाहिरा पेश कर रहे हैं, ना ही कोई आसाराम की डूबती नैया में अपने कदम रख रहा है। ऐसे में प्रशासनिक Galiyaron se आ रही सुरसुरी बता रही है कि अब कार्रवाई को जल्द से जल्द अंतिम रूप दिया जाएगा। नोटिसबाजी की नौटंकी के साथ ही अगली कार्रवाई को भी समय के भीतर ही पूरा किया जाएगा। वैसे भी प्रशासनिक हलकों में ये भी कहा जा रहा है कि नोटिस के तुरंत बाद ही प्रदेश भर में आचार संहिता लग जाएगी और ऐसे में कार्रवाई को अत्यधिक निर्बाध गति से चलाया जा सकता है। इधर पूरी कार्रवाई को लेकर आम लोगों में भी एक अच्छा संदेश जा रहा है। लोग उसे बुरे और बुराई का अंत करार दे रहे हैं और कह रहे हैं, अब होगा आसाराम की समांतर सरकार का अंत।
शहर का पढ़ा लिखा तबका जब जब किसी समस्या को लेकर अपनी आवाज बुलंद करता है तो उसकी आवाज एक मुहिम बन जाती है। अब ऐसी ही एक मुहिम ने रंग दिखाना शुरू कर दिया है और चपेट में आ रहे हैं इंदौर नगर निगम के कमिश्नर राकेश सिंह। वैसे ओपन स्लॉटर हाउस के खिलाफ मुहिम चलाने वालों का ये भी कहना है कि निगम के कर्णधार अभी भी नहीं सुधरे तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवमानना जैसा मामला भी जोर शोर से उठाया जा सकता है, फिर सरकार भी कटघरे में होगी।
शहर में पिछले एक दशक से इंदौर नगर निगम ओपन स्लॉटर हाउस का लाइसेंस देकर वो काम करवा रहा है जिस पर समूचे जिले भर के अमन पसंद बाशिंदों को घोर आपत्ति है। निगम की इस लापरवाही भरी बेइंतजामी को लेकर शहर के संभ्रांत वर्ग ने आवाज बुलंद की है और अब उसे सकारात्मक परिणाम भी मिलने लगे हैं। ये आवाज बुलंद हो रही है नए इंदौर के उन बाशिंदों की ओर से जो स्कीम नंबर 134 और इससे लगी नई नवेली कॉलोनियों में निवासरत हैं और हर दिन स्लॉटर हाउस के करीब से गुजरकर अपना पूरा दिन खराब करते हैं। ये बाशिंदे फुल प्रूफ प्लानिंग के साथ मैदान में डटे हैं और इन बाशिंदों को हर वर्ग का साथ मिल रहा है। सबसे खास बात तो ये है कि रहवासी जो चाहते हैं उस बात के लिए मेयर सहित शहर का हर वर्ग राजी है। अब इनकी चलाई जा रही मुहिम रंग ला रही है। ऐसे में इन बाशिंदों का उत्साह देखते ही बन रहा है। मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण मंडल आगे आया है और विभागीय अफसरों ने निगम के खिलाफ कार्रवाई का फरमान भी दिया तो परेशान रहवासी खुशी से फूले नहीं समा रहे हैं। वैसे मुहिम का पूरी शिद्दत से संचालन करने वालों का कहना है कि निगम जिस काम को करवा रहा है उसकी निंदा जितनी की जाए कम है। ओपन स्लॉटर हाउस के कारण आसपास का माहौल बेहद गंदगी भरा हो गया है। आसपास के स्कूली बच्चों पर इसका असर पड़ रहा है और सबसे खास बात तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट से मिले निर्देशों का राज्य सरकार पालन नहीं कर रही है।
वैसे प्रदूषण नियंत्रण मंडल से मिली पहली सफलता के बाद नए इंदौर के रहवासी इस लड़ाई को अब अंतिम छोर तक यानी फैसले तक ले जाने के मूड में है, जिसकी चर्चा इन दिनों स्कीम नंबर 134 और उससे जुड़ी कॉलोनियों में सुनी जा सकती है।
और अंत में बात करते हैं गरीबों की आवाज की। प्रदेश सरकार ने गरीबों के लिए सस्ते अनाज की योजना बनाकर उनकी गरीबी दूर करने का चुनावी फंडा छोड़ दिया, लेकिन बेचारे गरीब है कि चाहकर भी योजना का लाभ नहीं ले पा रहे हैं। कारण वही बीपीएल कार्ड। इस कार्ड के लिए हर गरीब प्रशासनिक संकुल तो पहुंच रहा है, लेकिन उसे कार्ड नहीं मिल पा रहा है। वजह साफ साफ है, कार्ड को लेकर अफसरों में फैली मारामारी।
प्रत्येक मंगलवार को पारंपरिक रूप से प्रशासनिक संकुल में गरीबों का सबसे बड़ा मेला लगता है। प्रदेश सरकार ने जनसुनवाई के नाम से गरीबों के जख्मों पर नमक छिड़कने के लिए शायद यही दिन यानी मंगलवार का दिन ही तय किया हुआ है। मंगलवार को हर तरह की समस्या जनसुनवाई में पहुंचती है और यहीं ठहर जाती है। इसी कड़ी में वो गरीब भी बहुतायत में पहुंच जाते हैं जिन्हें मुख्यमंत्री शिवराज की शुरू की गई सस्ते अनाज की योजना याद रह जाती है। इस अनाज के लिए जब वो राशन की दुकानों पर पहुंचते हैं तो उन्हें बीपीएल कार्ड नहीं होने की दशा में दुत्कार मिलती है और जब वो जनसुनवाई में जाते हैं तो उन्हें यहाँ की मारा मारी मार देती है। लेकिन अब संकुल के Galiyaron se नई तरह की चर्चा निकलकर बाहर आ रही है। कहा जा रहा है कि बीपीएल कार्ड की मारामारी के शिकार केवल गरीब ही नहीं है, बल्कि वो सरकारी अधिकारी भी हैं जिन पर ये जिम्मा है कि वो सर्वे कर कार्ड जारी करें। लेकिन विभागीय अधिकारियों के पास इतना स्टाफ नहीं है कि वो हजारों की संख्या में पहुंच रहे गरीबों की सुनवाई भी कर पाए। वैसे इस मारामारी के बीच से ही एक चर्चा जरूर लोगों के मुख से सुनने को मिल रही है। वो ये है कि जब तक बीपीएल कार्ड बनेंगे तब तक तो चुनाव हो ही जाएंगे। फिर ऐसे में सरकार उन डेढ़ लाख वोटरों को कैसे समझा पाएगी जिनसे इसी योजना के दम पर सरकार को वोट बटोरना है।
DIGI NEWS के खास कार्यक्रम Galiyaron se को आप यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। Galiyaron se के आज के अंक में फिलहाल इतने ही। ताज़ा खबरों के लिए आप देखते रहिए DIGI NEWS।